तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी इस YouTube channel total learning में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने टेलीग्राम पे पहले ही आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया था कि आज जो टेस्ट होने वाला है, यानी कि टेस्ट क्लास होने वाला है, वो आपको जनरल साइंस यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से होगा। और कुछ मैंने स्टडी मटेरियल का चार गो फोटो दिया था, ठीक है, चार गो फोटो दिया था जिसमें आपको कुछ थ्योरी था और आपको उस थ्योरी को याद करना था। मैंने बोल दिया था कि आप लोग याद कर लीजिए और यहाँ से मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस आपको यूट्यूब पर होगा। तो मैं यूट्यूब पर प्रैक्टिस लेकर के आ गया हूं दोस्तों। तो आप सभी लोग, मुझे आशा है कि आप सभी लोग उस चीज़ को पढ़ के आए होंगे और हमारे साथ तैयारी करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। दोस्तों, और बहुत सारे विद्यार्थी लोग ये कहते हैं कि सर Telegram चैनल को कैसे ज्वाइन करें, आप जो लिंक देते हैं उससे काम नहीं करता। तो देखिए, किसी किसी का सर, किसी किसी समय सर्वर डाउन हो जाता है तो लिंक काम नहीं करता। अगर लिंक नहीं काम करे तो आप लोग कुछ नहीं करिए, आप लोग टेलीग्राम डाउनलोड करना और ये वाला नाम जो दिख रहा है आपको टोटल लर्निंग, इसको आप लोग सर्च करना। जो लोगो आपको यहाँ यूट्यूब पर दिखेगा वही लोगो आपको वहीं पे हैं। और लगभग दोस्तों एक हज़ार के करीब बच्चे हमारे साथ उस पर भी जुड़ गए हैं और तैयारी अच्छे खासा कर रहे हैं। तो आप सभी लोग जुड़ जाइएगा ताकि आपको स्टडी मटेरियल, इन्फॉर्मेशन सब चीज़ मिलता रहे। चलिए दोस्तों, तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए, आप सभी लोग रेडी है? क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आने वाला है, आने वाला है जल्दी से। तो एक बार आप सभी लोग तेजी से इस लिंक को शेयर कर दिए ताकि जो भी स्टूडेंट छूट रहे हैं वो लोग आ जाएं। तो चलिए मैं सबसे पहले बताता हूं जो टेस्ट हुआ था हिंदी में, ठीक है, हिंदी का जो क्लास हुआ था उस दिन पंद्रह का, तो इसमें दोस्तों सबसे पहला अंक यानी कि पंद्रह का हुआ था, तो पंद्रह बाई पंद्रह लाने वाले हैं, उनका नाम है श्वेता सिंह जी। हाँ जी, वो यूट्यूब पर यही नाम लिखी हुई थी तो इनका नाम मैं यही बता रहा हूँ, श्वेता सिंह जी, जो कि पंद्रह में पंद्रह लाए थे। और जो जीके का हुआ था दोस्तों, जो जीके का क्लास हुआ था कल, उसमें बीस आउट ऑफ बीस लाए हैं, यानी कि बीस अंक का था और बीस नंबर लाए हैं। उनका नाम है, ये नाम लिखते हैं जय राम महतो, ठीक है, जय राम महतो जी, आपका बहुत बहुत आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन। आप सभी लोग इसी तरीके से तैयारी करते रहिए। और आज की सेशन में अगर आपको भी लाना है तो आप सभी लोग पे पूरा भाई पूरा लिखिए, हाँ ईमानदारी पूर्वक लिखिएगा दोस्तों, ये नहीं कि लिख दिए हो गया, इसमें मुझ में कोई घाटा नहीं होगा, लेकिन आपके ऊपर बहुत ज़्यादा डिफेक्ट पड़ेगा क्योंकि आप शुरू से ही गलत काम की ओर जा रहे हो, तो गलत काम की ओर नहीं जाइएगा, ईमानदारी पूर्वक लिखिएगा। हाँ जी, प्रैक्टिस करिएगा, सब चीज़ होगा, अगला बार आपका भी नाम हो सकता है। चलिए अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर वन आ गया, हाजिर हो गया जी। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे दोस्तों, फटाफट आप सभी लोग आंसर करिए। चलिए क्वेश्चन नंबर वन कहता है, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है लैमार्क को, ऑप्शन नंबर बी है अरस्तु को, ऑप्शन नंबर सी है डार्विन को और ऑप्शन नंबर डी है लीनियस को। हाँ दोस्तों, किसको कहते हैं? आप सभी लोग उत्तर बताइएगा, सभी लोग उत्तर करिए दोस्तों। और वीडियो को शेयर और लाइक नहीं किया तो यार लाइक तो बनता है, लाइक तो दबा के लाइक करो।
चलिए शुरू करते हैं इसका आंसर आप सभी लोग मिलाइएगा। तो देखिए आधुनिक वर्गीकरण ने करा है, आधुनिक वर्गीकरण ने करा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो बता रहे हो लीनियस, उनका राइट है। देखिए लीनियस जो वैज्ञानिक थे दोस्तों, ये वनस्पति शास्त्री चिकित्सक भी थे और साथ ही जीव विज्ञानी भी थे, ठीक है। अगर लीनियस के बारे में आ जाए कि लीनियस क्या थे, तो वनस्पति शास्त्री चिकित्सक थे, ठीक है। और दोस्तों इन्होंने द्विपद नामकरण की आधुनिक अवधारणा का नींव रखी थी, यानी कि आधुनिक वर्गीकरण का पिता कहा जाता है, ठीक है। ये जो व्यक्ति थे वे स्वीडन के व्यक्ति थे। कहाँ के? स्वीडन के, तो यानी कह सकते हैं स्वीडिश वैज्ञानिक थे। याद रखिएगा। इनका पूरा नाम क्या हो जाएगा? तो कॉल लीनियस। क्या आ जाएगा? यहाँ पे लिख दे रहा हूं, कॉल लीनियस, ये वाला आगे जोड़ देना लीनियस, ठीक है, इनका पूरा नाम हो जाएगा। और ये कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो स्वीडिश वैज्ञानिक थे। कौन सा वैज्ञानिक थे? वनस्पति शास्त्री चिकित्सक थे। और इन्होंने ही द्विपद ना, नामकरण की आधुनिक अवधारणा का नींव रखा था, याद रखना, द्विपद नामकरण की। चलिए अगला क्वेश्चन के लिए रेडी हो गए। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, देखिए आ गया। क्वेश्चन नंबर दो कहता है अंगूरों का उत्पादन संबंधित है। हाँ जी, अंगूरों का उत्पादन किस चीज़ से संबंधित है, यानी कि अंगूर का जो उत्पादन होता है उसको अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है पीसी कल्चर, ऑप्शन नंबर बी है AP culture, option number C है सेरीकल्चर, ऑप्शन नंबर डी है वीटी कल्चर। क्या कहते हैं दोस्तों? क्लास में मजा आ जाएगा, बस आप लोग एंड तक बने रहना, एंड तक बने रहना, पूरा एमसीक्यू कराऊंगा। आज भी 15 में 15 का क्वेश्चन का सीरीज है और 15 में देखते हैं 15 आउट ऑफ 15 कितने विद्यार्थी लोग लाते हैं। चलिए, जितना विद्यार्थी लोग 15 आउट ऑफ 15 लाइएगा उनका ही नाम होगा। अगर 10 विद्यार्थी लाते हैं तो दसों विद्यार्थियों का मैं अगला वीडियो में नाम लूंगा, लेकिन ईमानदारी पूर्वक। हाँ जी, लेकिन आप में ईमानदारी होना चाहिए। चलिए देख लेते हैं, अंगूरों का जो उत्पादन संबंधित है दोस्तों वो है बीटी कल्चर के, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है, मिला लो। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वीटी कल्चर से, ठीक है। अब देखिए जो अंगूर है दोस्तों इसका वैज्ञानिक नाम पूछ देगा तो क्या हो जाएगा, तो इसका वैज्ञानिक नाम आप लोग लिखना वाइटिस, ठीक है, क्या वाइटिस याद रख लो, क्या हो जाएगा वाइटिस। चलिए समझ गए, आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे आ गया। आ गया, कहता है जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया। देखिए जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, देखिए ऑप्शन आपके सामने, ऑप्शन नंबर ए है अरस्तु, ऑप्शन नंबर बी है लैमार्क एवं ड्रेविरेस, ठीक है, क्या लैमार्क एवं ट्रेविरेनस, ऑप्शन नंबर सी है पुरकिंजे, ऑप्शन नंबर डी है वान मॉल। हाँ जी, वान मॉल कौन थे जो जीव विज्ञान का सर्वप्रथम दोस्तों प्रयोग किया था।
तो देखते हैं आंसर किनका सही होता है। तो चलिए यहाँ पे सभी लोग मिलाइएगा, सभी लोग मिलाइएगा जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो, ठीक है। जो लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो उनका हंड्रेड परसेंट गलत है। पूछो क्यों? पूछो क्योंकि जीव विज्ञान का जनक माना जाता है अरस्तु को, ठीक है, जनक माना जाता है, लेकिन प्रयोग दोस्तों सर्वप्रथम इन दोनों वैज्ञानिक ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर बी वाले का राइट है, लैमार्क एवं ट्रेविरे ट्रेविरेनस, ठीक है, ट्रेविरेनस ने किया था, याद रख लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर के लिए रेडी हो जाइए, आ रहा है स्क्रीन पे, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे आ रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर आगे कहता है भूकंप का अध्ययन कहलाता है। हाँ जी, भूकंप के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? Option number A seismograph, option number B कहता है सिस्मोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी कहता है एपिग्राफ, ऑप्शन नंबर डी कहता है एमोलॉजी। हाँ जी, जो भूकंप होता है उसके अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं, जल्दी से बताइए। तो चलिए देखिएगा इसका राइट आंसर, सभी लोग मिलाइएगा दोस्तों, सभी लोग मिलाइएगा। तो देखिए जो भूकंप का अध्ययन होता है उसको हम लोग सिस्मोलॉजी में अध्ययन करते हैं, ठीक है, सिस्मोलॉजी कहलाता है। उसके भूकंप का अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं, सिस्मोलॉजी कहते हैं। तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है। अब देखिए, अब क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जाता है कि भूकंप का मापक यंत्र क्या है। हाँ जी, यहाँ से क्वेश्चन पूछ देगा भूकंप का मापक यंत्र क्या है, मापक यंत्र क्या है। तो आप सभी लोग बताइए जल्दी से क्या है भूकंप का मापक यंत्र क्या है, क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा रिक्टर। याद रखना रिक्टर से मापा जाता है, क्या, रिक्टर, रिक्टर, रिक्टर पैमाना होता है दोस्तों जो भूकंप को मापता है, याद रख लीजिए। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पे आ गया। कहता है ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है। हाँ जी, जो ऑस्टियोलॉजी में हम लोग किस चीज़ का अध्ययन करते हैं। ऑप्शन नंबर ए है कोशिका संरचना, ऑप्शन नंबर बी है आंख, ऑप्शन नंबर सी है नाक, ऑप्शन नंबर डी है अस्थियों का। हाँ दोस्तों, हम लोग किस चीज़ का करते हैं, जल्दी से आप सभी लोग उत्तर करके बताइए। तो चलिए तो स्पीड करते हैं थोड़ा सा यहाँ से क्लास को। तो देखिए सभी लोग मिलाइएगा, जो लोग आंसर कर रहे हैं और जो लोग नहीं कर रहे हैं वो लोग भी दे, ध्यान देते चलिएगा। देखिए ऑस्टियोलॉजी है तो यहाँ पर से हम लोग ऑस्टियोलॉजी में दोस्तों अस्थियों का, ठीक है, ऑस्टियोलॉजी अस्थियों का अध्ययन करते हैं। तो जो लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है। ऑस्टियोलॉजी अस्थियों दोनों में मैचअप हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से भी याद रख सकते हो कि ऑस्टियोलॉजी अस्थियों से हम लोग अस्थियों का अध्ययन करते हैं, ठीक है।
ये तो हो गया। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे, question number six. Question number six कहता है फलों का अध्ययन कहलाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है फलों का अध्ययन क्या कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए है पोमोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी है मायोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी है कॉर्डियोलॉजी, ऑप्शन नंबर डी है हेस्टोलॉजी। ठीक है, क्या होगा राइट आंसर? देखिए फलों का अध्ययन दोस्तों सभी लोग मिलाइएगा, जो लोग उत्तर कर रहे हैं, जो लोग नहीं कर रहे हैं वो लोग भी देखेंगे। तो फलों का जो अध्ययन कहलाता है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है पोमोलॉजी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो बता रहे हैं उनका राइट है। ठीक है, याद रख लो, फलों का अध्ययन किसे कहते हैं? तो हम लोग पोमोलॉजी कहते हैं। मैंने पीडीएफ फोटो भेज दिया था, सब उसमें लिखा हुआ था और उसी से मैं एमसीक्यू लाया हूँ। तो आप सभी को याद करने का कितना देर तक क्षमता है वो पता लग जाता है सभी को। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, परमाणु बम किस अभिक्रिया या किस अभिक्रिया पर आधारित है? यहाँ पे पर होगा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा? पर होगा। किस अभिक्रिया पर आधारित है परमाणु बम? देखिए ऑप्शन नंबर ए है नाभिकीय संरचना पर, ऑप्शन नंबर बी है संचरण पर, ऑप्शन नंबर सी है संवहन पर, ऑप्शन नंबर डी नाभिकीय विखंडन पर। देखिए ये क्लास ट्वेल्थ में भी पढ़ना है। क्लास ट्वेल्थ में अगर आप लोग दोस्तों एनसीईआरटी को मजबूत कर लेते हो तो जनरल साइंस से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा, मैं गारंटी देता हूँ। क्या है कि जब अभी तक से मैंने देखा है सारा जितना भी जनरल साइंस का क्वेश्चन आया, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, सारा एनसीईआरटी का है, एनसीईआरटी पैटर्न पर है। तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा। जो परमाणु बम है दोस्तों वो नाभिकीय विखंडन पर होता है, ठीक है, नाभिकीय विखंडन यानी कि फटता है तो एकदम पूरा विखंडित हो जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो बता रहे हैं उनका राइट है, नाभिकीय विखंडन पर, ठीक है, क्या हो जाएगा? नाभिकीय विखंडन पर। चलिए ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अभी बहुत सारा क्वेश्चन है दोस्तों, अभी अभी अंत तक बने रहना है बस आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन पे कर रहा है, प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? देखिए हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था सर्वप्रथम? ऑप्शन नंबर ए है 1955 ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी 1855 ईस्वी, ऑप्शन नंबर सी 1930 ईस्वी, ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ बावन ईस्वी। क्या होगा राइट आंसर? देखिए अब सभी लोग मिलाते चलिएगा। जो हाइड्रोजन बम था दोस्तों उसका सर्वप्रथम कब बनाया गया था प्रथम बार में? तो वो था उन्नीस सौ बावन ईस्वी को, ठीक है, याद रखिए कब होगा? उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। कब होगा? उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। एक बार हमारे साथ बोलते चलिए आप लोग, प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया? उन्नीस सौ बावन ईस्वी को, ठीक है, याद हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ कहता है पोलियो के टीके का खोज किसने किया था? जो पोलियो का टीका था दोस्तों उसका खोज किसने किया था? आप लोग जानते थे कि पोलियो बहुत खतरनाक बीमारी था, लेकिन इसका अब इलाज निकल गया है तो अब कोई खतरनाक नहीं है।
देखिए चलिए, ऑप्शन नंबर ए है जॉन हैरियस, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए क्या कहता है? John Harrison. Option number B कहता है John E Salk. Option number C कहता है J J Thomson. Option number D कहता है जेड जॉनसन। क्या हुआ राइट आंसर? चलिए बताइए जल्दी से आप सभी लोग। तो चलिए देखिएगा, जो पोलियो का टीका का खोज किसने किया था दोस्तों, तो वो थे जॉन ई साल्क, ठीक है। कौन थे? जॉन ई साल्क थे और इन्होंने ही पोलियो का खोज किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। पोलियो की बीमारी दोस्तों पाँच साल के बच्चों यानी छोटे-छोटे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत करता था। चलिए क्वेश्चन नंबर दस आ गया। देखिए क्वेश्चन नंबर दस आपको जीके के यहाँ से कंप्लीट हो रहा है, लेकिन ये सब आपको देखने को मिलेगा साइंस में। देखिए कहता है टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? देखिए बेसिक क्लास चल रहा है अभी, ठीक है, जो फर्स्ट पेज का होता है एकदम बच्चा एनसीईआरटी का, उसका बेसिक चल रहा है, ठीक है, क्योंकि बेसिक नहीं कंप्लीट करिएगा तो आगे वाला कोई कंप्लीट नहीं होगा। चलिए ऑप्शन नंबर ए है Thomas Alva Edison, option number B Galileo, option number C Alexander Graham Bell, option number D है जी मार्कोनी। देखिए इसका तो आप लोग बता ही दोगे, इसका तो आप लोग बता दोगे, मुझे आशा है कि टेलीफोन का आविष्कारक सब बता देंगे किसने किया था, सब कोई बता देंगे। चलिए सभी लोग मिलाइएगा, मुझे आशा है सभी लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं तो बहुत अच्छा। क्या हो जाएगा option number C, Alexander Graham Bell, ठीक है दोस्तों, क्या हो जाएगा? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था। अब देखिए, अब ये एक क्वेश्चन है मेरे पास, बहुत सारे विद्यार्थी लोग अंग्रेजी का बहुत ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। कुछ ऐसा वर्ड है दोस्तों कि जिसका हिंदी बहुत कम यूज होता है, नो के बराबर यूज होता है। जैसे में मोबाइल, मोबाइल को आप लोग कभी भी हिंदी में बोलते हो, मोबाइल को हिंदी में लिखना है तो ऐसे लिख देंगे मोबाइल, मोबाइल हिंदी में लिखा गया, लेकिन इसका हिंदी नाम क्या है? अब बोलोगे कि दूरभाष होगा, नहीं, दूरभाष हम लोग टेलीफोन को हिंदी में बोलते हैं, मोबाइल अलग चीज़ है, ठीक है, मोबाइल हो गया। आप लोग क्रिकेट का नाम सुने हो, क्रिकेट, इसका भी हिंदी नाम है, बहुत गजब गजब है। तो आप लोग इसका नाम खोज करके रखना और कमेंट में बताना। तो मोबाइल का हिंदी नाम क्या है, क्रिकेट का हिंदी नाम क्या है, फुटबॉल का हिंदी नाम क्या है दोस्तों, एक और, एक और फुटबॉल का हिंदी नाम क्या है, इसका भी बताना। ये तीन गो का आप लोग कमेंट में बताना। तो, तो चलिए यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर ए है थॉमस अल्वा एडिसन। देखिए थॉमस अल्वा एडिसन के बारे में आप लोग जानते हो, इन्होंने किस चीज़ का खोल किया, खोज किया था, तो बल्ब, जो आपके घर में पीला वाला बल्ब जलता है ना, वही वाला बल्ब का खोज किया। लगता है अब तो नहीं जलता हो क्योंकि बहुत ज़्यादा बिजली उठता है, बिजली बचाना चाहिए। गैलीलियो ने दूरबीन का खोज किया है, याद है क्या, दूरबीन, ठीक है, दूरबीन का खोज किया है। और अलेक्जेंडर ने तो अभी टेलीफोन का, और जी मार्कोनी ने दोस्तों रेडियो का, जो कि अभी भी है, पटना में भी है, पटना का सेंटर यहाँ पे है, तो रेडियो का जी मार्कोनी ने खोज किया था, तो इन सभी को भी याद रखिएगा। चलिए जीके में आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने कहता है सोलर सिस्टम को किसने खोजा? दोस्तों सोलर सिस्टम जो है उसका खोज किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए है कॉपरनिकस ने, ऑप्शन नंबर बी है कैपल केपलर ने, ऑप्शन नंबर सी है आर्यभट्ट ने और ऑप्शन नंबर डी है न्यूटन ने। किसने सोलर सिस्टम का खोज किया था? तो चलिए यहाँ पे सभी लोग उत्तर करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन मैं लेकर के आता हूँ। तो चलिए देख लीजिए आंसर क्या हो जाएगा। सोलर सिस्टम को दोस्तों किसने खोजा था? तो वो खोजे थे कॉपरनिकस ने, ठीक है। ये दोस्तों कॉपरनिकस पोलैंड के वैज्ञानिक थे, ठीक है। पोलैंड के क्या थे? खगोल शास्त्री थे, जिसको हम लोग कहते हैं खगोल। खगोल यानी कि बाहर वाला, पृथ्वी से बाहर वाला खगोल शास्त्री, खगोल शास्त्री थे, ठीक है। खगोल शास्त्री थे, कहाँ के थे? पोलैंड के थे। इन्होंने ही यह बताया था कि पृथ्वी स्थिर नहीं है या सूर्य के चारों ओर घूमते रहती है। यह भी क्वेश्चन आ जाएगा कि पृथ्वी स्थिर नहीं होती है, सूर्य के चारों ओर घूमती रहती है, किस वैज्ञानिक ने कहा? तो आपको याद होना चाहिए कॉपरनिकस ने कहा था, ठीक है, याद रहेगा। और दोस्तों आप लोग खगोल नाम का जानते हो, पटना में खगोल स्थान है। आप लोग आर्यभट्ट को जानते हो ना, आर्यभट्ट को, आर्यभट्ट को ये भी खगोल वैज्ञानिक थे, ठीक है, ये भी खगोल शास्त्री थे। इन्हीं के नाम पे पटना का एक स्थान है खगोल, ठीक है, खगोल नाम है, खगोल स्थाने का नाम है। इन्हीं के खग इन्हीं के खगोल शास्त्री होने के उपाधि पे इनको जो जहाँ पे रहते थे यहीं पे पटना में ही रहने वाले हैं, याद रखिएगा। ये आर्यभट्ट कहाँ के हैं? बिहार के राज्य के पटना, बिहार राज्य के पटना राजधानी में एक छोटे से गांव में खगोल नामक स्थान पे रहने वाले हैं। इन्हीं के जो खगोल शास्त्री हुए थे तो इन्हीं के नाम पर उस गांव का नाम खगोल रखा गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्होंने जीरो का भी खोज किया था आर्यभट्ट ने, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है क्वांटम सिद्धांत किससे ने दिया था? जो क्वांटम सिद्धांत आप लोगों ने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, इसका सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन नंबर ए है मेंडलीफ ने, ऑप्शन नंबर बी है मैडम क्यूरी ने, ऑप्शन नंबर सी है मैक्स प्लांक ने, ऑप्शन नंबर डी है रॉन्टजन ने। किसने दिया था कि क्वांटम सिद्धांत? अब देखिए मैं बताऊंगा क्वांटम सिद्धांत क्या है, सब बताऊंगा। चलिए इसका आंसर देखते हैं दोस्तों, सभी लोग मिलाते चलिएगा। जो लोग ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं उनका राइट है मैक्स प्लांक ने दिया था, ठीक है, बहुत अच्छा, मैक्स प्लांक ने दिया था। अब देखिए जो क्वांटम सिद्धांत होता क्या था, तो आप लोग ये जानते हो कि सूरज है, ठीक है, यहाँ पे देख लो, ये सूरज है, इससे जो किरणें आ रही है दोस्तों, ये जो किरणें आ रही है, ठीक है, ये क्या है, हम लोग लिख देते हैं रे, यानी कि किरण है, एक किरण है। तो ये जो किरण है ना दोस्तों, इसमें कुछ एनर्जी भी आता होगा, धूप जिसको हम लोग कहते हैं उसमें एनर्जी भी होता है, ठीक है। तो वो एनर्जी कुछ इस तरीके से होता है, पैकेट के रूप में होता है। क्या होता है, पैकेट के रूप में। इसी को हम लोग क्वांटम सिद्धांत कहते हैं। यही, यही बात को उन्होंने कि एनर्जी जो होती है वो पैकेट के रूप में होती है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्वांटम सिद्धांत कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आपको क्वेश्चन आ सकता है कि क्वांटम सिद्धांत यानी कि मैक्स, मैक्स नियतांक होता है, प्लांक नियतांक, ठीक है। मैक्स प्लांक का एक नियतांक है जिसको हम लोग प्लांक नियतांक कहते हैं, उसका क्या बीमा या ऐसा यूनिट क्या होता है, ठीक है। बीमा भी पूछ सकता है और ऐसा यूनिट भी, तो उसको भी आप लोग क्लियर कर लेना। वीडियोस में सब पड़ा है, प्रीवियस ईयर जो 2020 के लिए मैंने तैयारी करवाया था उसमें भी ये वाला है। बल के लिए 2020 में आया हुआ था कि बल का क्या होगा, तो आप लोग बल का भी बता सकते हो। मैंने प्रीवियस ईयर 2020 में आया हुआ था तो 2020 के लिए मैंने तैयारी करवाया था तो उसमें दिया था। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किसे जाना जाता है। देखिए भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर क्या नाम है, भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का ऑप्शन नंबर ए है ट्राम्बे, ऑप्शन नंबर बी है अप्सरा, ऑप्शन नंबर सी है अग्नि, ऑप्शन नंबर डी है नाग। तो आप सभी को पता होना चाहिए भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किसे जाना जाता है, तो वो है ऑप्शन नंबर बी अप्सरा को। याद रखिएगा, ठीक है, किनको जाना जाता है तो अप्सरा के नाम से। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यानी कि चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है परमाणु ने, परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कौन है। देखिए परमाणु में सबसे अवस्थित हल्का, सबसे हल्का एलिमेंट कह सकते हैं, तत्व कौन है, तत्व नहीं कह सकते हैं, हाँ एक तरह से कह सकते हैं यहाँ पे बोलने के लिए अणु, अणु नहीं परमाणु, यार कुछ भी कहो, ठीक है, एलिमेंट मैं कहूँगा, तत्व कहूँगा। कौन है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए देखिएगा, देखिए परमाणु में जो सब, परमाणु में जो अवस्थित होता है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे, यहाँ पे ये हो गया परमाणु, इसका न्यूक्लियस, इसमें क्या होता है, न्यूक्लियस में P प्लस एन होता है और इसके, इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन घूमते रहता है, मूव करते रहता है। तो इस सब में दोस्तों सबसे हल्का होता है वो होता है इलेक्ट्रॉन। जो लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका राइट है, ठीक है। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। सभी का आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आप सभी का सही हुआ होगा, ठीक है, हाँ जी सही हुआ होगा। तो चलिए समझ गए, सबसे हल्का कौन होता है, तो इलेक्ट्रॉन होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रीन पे लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पोलोनियम, पोलोनियम की खोज किसने किया था। देखिए आप लोग जानते होंगे पोलोनियम, पोलोनियम को आप लोग जानते होंगे, ये क्या है, एक तरह से मेटल है, ठीक है। पोलोनियम क्या है, मेटल है, याद रखना। इसकी खोज किसने की थी, चलिए देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो यहाँ पे हो जाएगा option number C madam Curie, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? मैडम क्यूरी हो जाएगा, ठीक है। मैरी क्यूरी है, यहाँ पे क्या लिखेगा आप सभी लोग? मैडम क्यूरी, ठीक है, मैडम क्यूरी, याद रखिए क्या हो जाएगा option number C madam Curie हो जाएगा। अब देखिए ये दोस्तों पोलोनियम क्या है? पोलोनियम एक रेडियो एक्टिव पदार्थ है। क्या है? रेडियो एक्टिव पदार्थ है, याद रखना। पोलोनियम क्या है? एक रेडियो एक्टिव पदार्थ है जिसका, जिसका परमाणु संख्या कितना है? चौंतीस। चौंतीस में जाकर के देखोगे ना तो वही पोलोनियम मिलेगा आपको, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी लोग को क्वेश्चन मजेदार लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो में इससे भी मजेदार क्वेश्चंस को लेकर के आऊँगा, साथ में शायद हिंदी का क्लास होगा कल, तो हिंदी में ज़्यादा से ज़्यादा उपस्थिति बनाए रखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।